प्रिष्ट संख्या 102 जामुन का पेड रात को बड़े जोर का जखकर चला सेकरेटेरियेट के लौन में जामुन का एक पेड गिर पड़ा सवेरे को जब माली ने देखा तो उसे पता चला कि पेड के नीचे एक आदमी दभा पड़ा है माली दोड़ा दोड़ा चपरासी के पास गया चपरासी दोड़ा दोड़ा क्लर्क के पास गया और क्लर्क दोड़ा दोड़ा सुपरिंटेंडेंट के पास गया सुपरिंटेंडेंट दोड़ा दोड़ा बाहर लौन में आया मिनिटों में गिरे पेड के नीचे दवे आदमी के चारों और भीड इकठी हो गई प्रिश्ट संख्या एक सो तीन बेचारा जामुन का पेड कितना फलदार था एक क्लर्क बोला और इसकी जामुने कितनी रसीली होती थी मैं फलों के मौसम में जोली भर कर ले जाता था मेरे बच्चे इसकी जामुने कितनी खुशी से खाते थे माली ने दबे हुए आदमी की तरफ इशारा किया सुप्रिटेंडन्ट सोच में पड़ गया पता नहीं जिन्दा है कि मर गया एक चप्रासी ने पूछा मर गया होगा इतना भारी पेड जिसकी पीट पर गिरे वह बच कैसे सकता है दूसरा चप्रासी बोला नहीं मैं जिन्दा हूँ दबे हुए आदमी ने बड़ी कठिंता से कराते हुए कहा जिन्दा है एक क्लरक ने ताजुप से कहा पेड को हटा कर इसे जल्दी से निकाल देना चाहिए माली ने सुझाव दिया मुश्किल मालूम होता है एक सोस्त काम चोर और मोटा चप्रासी बोला पेड का तना बहुत भारी और वजनी है क्या मुश्किल है माली बोला अगर सुपरिंटेंडेंट साहब हुक्म दे तो अभी 15-20 माली चप्रासी और क्लरक लगा कर पेड के नीचे से दबे हुए आदमी को निकाला जा सकता है माली ठीक कहता है बहुत से क्लरक एक साथ बोल पड़े लगाओ जोर हम तयार है एक साथ बहुत से लोग पेड को उठाने को तयार हो गए ठैरो सुपरिंटेंडेंट बोला मैं अंडर सेक्रेटरी से पूछनू सुपरिंटेंडेंडेंट अंडर सेक्रेटरी के पास गया अंडर सेकरेटरी डिप्टी सेकरेटरी के पास गया, डिप्टी सेकरेटरी जॉइन सेकरेटरी के पास गया, जॉइन सेकरेटरी चीफ सेकरेटरी के पास गया, चीफ सेकरेटरी मिनिस्टर के पास गया, मिनिस्टर ने चीफ सेकरेटरी से कुछ कहा, चीफ सेकरेटरी ने चलती रही इसी में आधा दिन बीट गया दो पहर के खाने पर दबे हुए आदमी के चारो ओर बहुत भीड हो गई थी लोग तरह तरह की बातें कर रहे थे कुछ मनचले क्लरकों ने समस्या को खुद ही सुलजाना चाहा वे हुकूमत के फैसले का इंतजार किये बिना पेड को अपने आप हटा देने का निश्चे कर रहे थे कि इतने में सुपरिंटेंडेंट फाइल लिए भागा भागा आया बोला हम लोग खुद इस पेड को हटा नहीं सकते हम लोग ब्यापार विभाग से संबंधित हैं और यह पेड की समस्या है जो क्रिशी विभाग के आधीन ह मैं उस फाइल को अरजेंट मार्क करके क्रिशी विभाग में भेज रहा हूँ वहां से उत्तर आते ही इस पेड को हटवा दिया जाएगा दूसरे दिन कृशी विभाग से उत्तर आया कि पेड व्यापार विभाग के लॉन में गिरा है इसलिए इस पेड को हटवाने या ना हटवाने की जिम्मेदारी व्यापार विभाग पर पढ़ती है यह उत्तर पढ़कर व्यापार विभाग को घुस्सा आ गया उन्होंने फौरन लिखा कि पेड़ों को हटवाने या ना हटवाने की जिम्मेदारी कृशी विभाग पर लागू होती है व्यापार विभाग का इससे कोई संबंध नहीं है दूसरे दिन भी फाइल चलती रही शाम को जवाब आ गया हम इस मामले को होटी कल्चर डिपार्टमेंट के हवाले कर रहे हैं क्योंकि यह एक फलदार पेड़ का मामला है और एगरिकल्चर डिपार्टमेंट अनाज और खेती बारी के मामलों में फैसला करने का हगदार है जामूं का पेड़ चूंकि एक फलदार पेड़ है इसलिए यह पेड होटी कल्चर डिपार्टमेंट के अंतरगत आता है रात को माली ने दबे हुए आदमी को दाल भात खिलाया जबकि उसके चारों तरफ पुलिस का पहरा था कि कहीं लोग कानून को अपने हाथ में लेकर पेड़ को खुद से हटवाने की कोशिश न करें मगर एक पुलिस कॉंस्टेबल को दया आ गई और उसने माली को दबे हुए आदमी को खाना खिलाने की इजाज़त दे दी पृष्ट संख्या 105 माली ने दबे हुए आदमी से कहा तुम्हारी फाइल चल रही है उमीद है कल तक फैसला हो जाएगा दबा हुआ आदमी कुछ नहीं बोला माली ने पेड के तने को ध्यान से देख कर कहा अच्छा हुआ कि तना तुम्हारे कूले पर गिरा अगर कमर पर गिरता तो रीड की हड़ी तूट जाती दबा हुआ आदमी फिर भी कुछ नहीं बोला माली ने फिर कहा तुम्हारा यहां कोई वारिस है तो मुझे उसका अता पता बताओ मैं उन्हें खबर देने की कोशिश करूँगा मैं लावारिस हूँ दबे हुए आदमी ने बड़ी मुश्किल से कहा माली खेद प्रकट करता हुआ वहां से हट गया तीसरे दिन होटी कल्चर डिपार्टमेंट से जवाब आ गया बड़ा कड़ा जवाब था और वेंगे पून होटी कल्चर डिपार्टमेंट का सेकरेटरी साहित ते प्रेमी आदमी जान पड़ता था उसने लिखा था आश्चर यह है इस समय जब हम पेड लगाओ स्कीम उचे स्तर पर चला रहे हैं हमारे देश में ऐसे सरकारी अफसर मौजूद है जो पेडों को काटने का सुझाओ देते हैं और वह भी एक फलदार पेड को और वह भी जामून के पेड को जिसके फल जनता बड़े चाओ से खाती है हमारा विभाग किसी भी हालत में इस फलदार पेड को काटने की इजाज़त नहीं दे सकता अब क्या किया जाए इस पर एक मनचले ने कहा अगर पेड काटा नहीं जा सकता तो इस आदमी को ही काट कर निकाल लिया जाए ये देखिए उस आदमी ने इशारे से बताया अगर इस आदमी को ठीक बीच में से यानि धर से काटा जाए तो आधा आदमी इधर से निकल आएगा आधा आदमी उधर से बाहर आ जाएगा और पेड वहीं का वहीं रहेगा मगर इस तरह तो मैं मर जाओंगा दबे हुए आदमी ने आपत्ती प्रकट करते हुए कहा ये भी ठीक कहता है एक लर्क बोला प्रिश्ट संख्या 104 आदमी को काटने वाली युकती प्रस्तुत करने वाले ने भरपूर विरोध किया आप जानते नहीं है आज कल प्लास्टिक सर्जरी कितनी उन्नती कर चुकी है मैं तो समझता था अगर इस आदमी को बीच से काट कर निकाल लिया जाए तो प्लास्टिक सर्जरी से धर के स्थान से इस आदमी को फिर से जोड़ा जा सकता है इस बार फाइल को मेडिकल डिपार्टमेंट में भेज दिया गया मेडिकल डिपार्टमेंट ने फोरण एक्शन लिया और जिस दिन फाइल उनके विभाग में पहुँची उसके दूसरे ही दिन उन्होंने अपने विभाग का सबसे योग्य प्लास्टिक सर्जन चान बीन के लिए भेज दिया सर्जन ने दबे हुए आदमी को अच्छी तरह टटोल कर उसका स्वास्य देख कर खून का दबाव देखा नाड़ी की गती को परखा दिल और फेपड़ों की जाच करके रिपोर्ट भेज दी कि इस आदमी का प्लास्टिक आउप्रेशन तो हो सकता है और आउप्रेशन सफल भी होगा मगर आदमी मर जाएगा हम इसलिए यह फैसला भी रद्द कर दिया गया रात को माली ने दबे हुए आदमी के मुह में खिचरी डालते हुए उसे बताया कि अब मामला उपर चला गया है सुना है कि कल सेकरेटेरियेट के सारे सेकरेटेरियों की मीटिंग होगी उसमें तुम्हारा केस रखा जाएगा उमीद है सब काम ठीक हो जाएगा दबा हुआ आदमी एक आह भर कर धीरे से बोला ये तो माना की तगाफल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक माली ने अचंबे से मुँ में उंगले दबाली और चकित भाव से बोला क्या तुम शायर हो दबे हुए आदमी ने धीरे से सिर हिला दिया दूसरे दिन माली ने चपरासी को बताया चपरासी ने कलर्क को कलर्क ने हेड कलर्क को थोड़ी ही देर में सेकरेटेरियट में यह अफवाह फैल गई कि दबा हुआ आदमी शायर है पस फिर क्या था लोगों का जुंड का जुंड शायर को देखने के लिए उमढ़ पड़ा प्रिष्ट संख्या 107 इसकी चर्चा शहर में भी फैल गई और शाम तक गली गली से शायर जमा होने शुरू हो गए सेकरेटेरियट का लौन भाती भाती के कवीयों से भर गया और दबे हुए आदमी के चारों और कवी सम्मेलन का सा वातावरन उत्पन हो गया सेकरेटेरियट के कई कलर्क और अंडर सेकरेटरी तक जिन्हें साहित्ते और कवीता से लगाओ था रुक गए कुछ शायर दबे हुए आदमी को अपनी कवीताएं और दोहे सुनाने लगे कई कलर्क उसको अपनी कवीता पर आलोचना करने को मजबूर करने लगे जब यह पता चला कि दबा हुआ आदमी एक कवी है तो सेकरेटेरियट की सब कमेटी ने फैसला किया कि चुकी दबा हुआ आदमी एक कवी है इसलिए इस फायल का संबंध ना Agriculture Department से है ना Horticulture Department से है बलकि सिर्फ Cultural Department से है Cultural Department से अनुरोथ किया गया कि जल्द से जल्द मामले का फैसला करके अभागे कवी को इस फलदार पेड से छुटकारा डिलाया जाए फाइल कल्चरल डिपार्टमेंट के अनेक विभागों से गुजरती हुई साहित अकादमी के सेक्रेटरी के पास पहुची बिचारा सेक्रेटरी उसी समय अपनी गाड़ी में सवार होकर सेक्रेटेरियट पहुचा और दबे हुए आदमी से इंटर्वियू लेने लगा तुम कभी हो उसने पूछा जी हाँ देभे हुए आदमी ने जवाब दिया किस उपनाम से श्वभित हो ओस ओस सेक्रेटरी जोर से चीखा क्या तुम वही ओस हो जिसका गद्य संग्रह ओस के फूल अभी हाल ही में प्रकाशित हुआ है दबे हुए कभी ने हुंकार में सिरहिलाया क्या तुम हमारी अकादमी के मेंबर हो सेक्रेटरी ने पूछा नहीं प्रिष्ट संख्या 108 आश्चेर यह है सेक्रेटरी जोर से चीखा इतना बड़ा कभी ओस के फूल का लेखक और हमारी अकादमी का मेंबर नहीं है उफ कैसी भूल हो गई हमसे कितना बड़ा कभी और कैसी अंधेरी गुमनामी में दबा पड़ा है गुमनामी में नहीं एक पेड के नीचे दबा हूँ सेक्रेटरी फॉरन बोला और फॉरन उसने अपने विभाग में रिपोर्ट की दूसरे दिन सेक्रेटरी भागा भागा कभी के पास आया और बोला मुबारक हो मिठाई खिलाओ हमारी सरकारी साहित अकादमी ने तुम्हें अपनी केंद्रिय शाखा का मेंबर चुन लिया है यहलो यहलो चुनाओ पत्र मगर मुझे इस पेड के नीचे से तो निकालो दबे हुए आदमी ने कराह कर कहा उसकी सांस बड़ी मुश्किल से चल रही थी और उसकी आँखों से मालुम होता था कि वह घोर पीड़ा और दुख में पड़ा है यह हम नहीं कर सकते सेक्रेटरी ने कहा और जो हम कर सकते थे वह हमने कर दिया है बलकि हम तो यहां तक कर सकते हैं कि अगर तुम मर जाओ तो तुम्हारी बीवी को वजीफा दे सकते हैं अगर तुम दरख्वास्त दो, तो हम वह भी कर सकते हैं, मैं अभी जीवित हूँ, कभी रुक रुक कर बोला, मुझे जिन्दा रखो, मुसीवत यह है, सरकारी साहित्यक आदमी का सेकरेटरी हाथ मलते हुए बोला, हमारा विभाग सिर्फ कल्चर से संबंधित है, पेड काटने का मामला कलम दवाद से नहीं, आरी कुलहाडी से संबंधित है, उसके लिए हमने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को लिख दिया है, और अर्जेंट लिखा है, शाम को माली ने आकर दबे हुए आदमी को बताया, माली बहुत खुश था, दबे हुए आदमी का स्वास्थ्य जवाब दे रहा था, मगर वह किसी ना किसी तरह अपने जीवन के लिए लड़े जा रहा था, कल तक, कल सवेरे तक, किसी ना किसी तरह उसे जीवित रहना है, दूसरे दिन जब फॉरिस्ट डिपार्टमेंट के आदमी आरी कुलाडी लेकर पहुँचे, तो उनको पेड काटने से रोक दिया गया, मालूम हुआ कि विदेश विभाग से हुक्म आया था, कि इस पेड को ना काटा जाए, कारण यह था, कि इस पेड को दस साल पहले पिटोनिया राज्य के प्रधान मंत्री ने सेकरेटेरियट के लॉन में लगाया था, अब अगर यह पेड काटा गया, तो इस बात का काफी अंदेशा था, कि पिटोनिया सरकार से हमारे संबंध सदा के लिए बिगड जाएंगे, मगर एक आदमी की जान का सवाल है, एक क्लर्क चिल लाया, दूसरी और दो राज्यों के संबंधों का सवाल है, और यह तो समझो कि पिटोनिया सरकार हमारे राज्ये को कितनी साहता देती है, क्या हम उनकी मित्रता की खातिर एक आदमी के जीवन का भी बलिदान नहीं कर सकते, कवी को मर जाना चाहिए, निशन दे, अंडर सेक्रेटरी ने सुप्रिंटेंडेंट को बताया, आज सवेरे प्रधान मंत्री दौरे से वापस आ गए है, आज चार बजे विदेश विभाग इस पेड़ की फाइल उनके सामने पेश करेगा, जो वे फैसला देंगे, वही सब को स्विकार होगा, शाम के पाँच बजे, स्वेम सुप्रिंटेंडेंडेंट कभी की फाइल लेकर उसके पास आया, सुनते हो, आते ही वे खुशी से फाइल को हिलाते हुए चिलाया, प्रधान मंत्री ने इस पेड़ को काटने का हुकम दे दिया, और इस घटना की सारी अंतरराष्ट्री जिम्मेदारी अपने सिर पर ले ली है, कल यह पेड काट दिया जाएगा, और तब तुम संकट से छुटकारा हासिल कर लोगे, सुनते हो, आज तुम्हारी फाइल पूर्ण हो गई, प्रिष्ट संख्या 110, मगर कभी का हाथ ठंडा था, आँखों की पुतलियां, निर्जीव और चीटियों की एक लंबी पांथ उसके मुँ में जा रही थी, उसके जीवन की फाइल भी पूर्ण हो चुगी थी, अभ्यास, पाठ के साथ, एक, बेचारा जामून का पेड, कितना फलदार था, और इसकी जामूने कितनी रसीली होती थी, कः, ये समबाद कहानी के किस प्रसंग में आए हैं, ख, इससे लोगों की कैसी मानसिक्ता का पता चलता है, दो, दबा हुआ आदमी एक कवी है, ये बात कैसे पता चली, और इस जानकारी का फाइल की यात्रा पर क्या असर पड़ा, तीन, क्रिशी विभाग वालों ने मामले को हौटी कल्चर विभाग को सौपने के पीछे क्या तर्क दिया, चार, इस पाठ में सरकार के किन-किन विभागों की चर्चा की गई है, और पाठ से उनके कारे के बारे में क्या अंदाजा मिलता है, पाठ के आसपास, एक, कहानी में दो प्रसंग ऐसे हैं, जहां लोग पेड के नीचे दबे आदमी को निकालने के लिए कटी बद्ध होते हैं, ऐसा कब-कब होता है, और लोगों का यह संकल दोनों बार किस-किस वजह से भंग होता है, दो, यह कहना कहां तक युक्ति संगत है, कि इस कहानी में हास्से के साथ-साथ करुणा की भी अंतरधारा है, अपने उत्तर के पक्ष में तरक दें, तीन, यदि आप माली की जगह पर होते, तो हुकूमत के फैसले का इंतजार करते या नहीं? अगर हाँ, तो क्यों? और नहीं, तो क्यों? शीर्शक सुझाईए कहानी में बार-बार फाइल का जिक्र आया है, और अंत में दबे हुए आदमी के जीवन की फाइल पूर्ण होने की बात कही गई है कहानी का मुखे पात्र उस विवेख हीनता का शिकार हो जाता है भाशा की बात एक, नीचे दिये गए अंग्रेजी शब्दों के हिंदी प्रयोग लिखिये इसकी चर्चा शहर में भी फैल गई और शाम तक गली-गली से शायर जमा होने शुरू हो गए यह एक संयुक्त वाक्य है जिसमें दो स्वतंत्र वाक्यों को समानाधी करण, समुच्य बोधक, शब्द और से जोड़ा गया है संयुक्त वाक्य को इस प्रकार सरल वाक्य में बदला जा सकता है इसकी चर्चा शहर में फैलते ही, शाम तक गली-गली से शायर जमा होने शुरू हो गए पाठ में से पाँच संयुक्त वाक्यों को जुनिए और उन्हें सरल वाक्य में रुपांदरित करिए तीन, साक्षातकार अपने आप में एक विधा है जामुन के पेड के नीचे दबे आदमी के फाइल बंद होने अर्थात मृत्यू के लिए जिम्मेदार किसी एक विक्ती का कालपनिक साक्षातकार करें और लिखें शब्द छवी जक्कर यानि आंधी यानि रोनी सूरत ताज्युब यानि आश्चेर्य होटी कल्चर यानि उद्यान क्रिशी एग्रिकल्चर यानि क्रिशी तगाफुल यानि विलंब, देर या उपेक्षा